हेलो फ्रेंड, कैसे हो? मेरी ओर से सबको नमस्ते और सब खुश हो के हम भी खुश हैं। चलो आज आपको कुछ दिखाते हैं। तो ये आपको जो बिल्डिंग दिख रही है ना, ये अंग्रेज़ों के टाइम की बनी है। तो ये पूरी पत्थर से बनी हुई है, पत्थर और वाइट सीमेंट से। तो ये स्टेयर जो आपको क्या नाम कहते हैं, ये खिड़कियाँ दिख रही है ना आपको, ये ना इसके अंदर ना स्टेयर केस है, सीढ़ियाँ है यहाँ से अंदर को। तो ये ऐसी छोटी छोटी विंडो इसीलिए दी है क्योंकि ये पत्थर का है पूरा, इसीलिए आपको जो भी ये दिख रही है ना ये विंडो, ये पूरी पत्थर की है, इसीलिए इतनी छोटी छोटी है क्योंकि इससे बड़ी नहीं रख सकते ना। तो इसमें जो भी आपको ये काम दिख रहा है ना, आज के टाइम में बता के करा के दिखाए कोई ऐसा काम, ये कैसे हुआ ऐसे? ये ऐसे इसलिए हुआ है क्योंकि इस टाइम जो सीमेंट था ना वो अच्छा था, जो वाइट सीमेंट बोलते थे उस टाइम, चूना पत्थर चूना होता था, उससे होता है ये पूरा। तो आप इसमें मतलब देख सकते हो। और जो ये देखो आर्चीज बनाए हुए हैं, ये भी पूरे मतलब उसके है, क्या नाम कहते हैं, पत्थर का बना हुआ है। जो आपको बीच में एक पिलर दिख रहा है ना, ये गोल गोल डिजाइन के लिए, ये भी पत्थर का है। मतलब देखो यार कितना अच्छा काम कराया हुआ है ना उस टाइम। बेशक उन्होंने सालों ने ना काम तो हमारे से ही कराया होगा <laughs> अच्छे से, पर काम देखो मतलब ना आज भी ऐसा लगता है ना सौ साल पहले का काम कि वाह यार, निकलता है मुंह से वाह, कि अभी भी इसमें कोई मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं है। मतलब हर चीज़ ना बिल्कुल लॉन्ग टाइम के लिए सस्टेन कर पा रही है। तो चलो फिर ले चलते हैं आपको अंदर और अंदर दिखाते हैं आपको कि अंदर क्या है। और ये दरवाजे, ये देखो डिजाइन, सामने वाला बॉन्ड देखो आप कैसे बनाया हुआ है। उस टाइम इतने औजार भी नहीं होते थे, आज तो इतने औजार है फिर भी कुछ नहीं कर पाते, क्योंकि स्किल ख़त्म हो गया है, कोई करवाना नहीं चाहता उतने अच्छे से। तो चलो ले चलते हैं आपको अंदर, दिखाते हैं अंदर ज़रा क्या हो रहा है। कुछ इंटरेस्टिंग बताया गया आपको जो भी अंदर होगा। एग्जीबिशन हॉल, ये देखो जो पेंटिंग बंदों ने बनाई है ना, जो टैलेंट, ये देखो ये चंबा का है टेम्पल। ये बहुत ही मतलब देख सकते हो आप यार बंदों का काम। और ये बिल्डिंग, ये भी आज से सौ साल पुराने वाले स्ट्रक्चर दिखाए हुए कि कैसे बनते थे उस टाइम का स्ट्रक्चर। ये ये सारे आपके लाहौल स्पीति वाले जो बिल्डिंग्स होती है ना वो कैसी होती है वो दिखाने की कोशिश की आपको। वैसे आज भी ऐसी होती है, पर उस टाइम आप देख पा रहे होगे छत में सिर्फ बूस रखा हुआ है और बिल्डिंग जो अपनी जो खिड़की है उसके ऊपर वाला ये सीन, क्योंकि अब बारिश नहीं होती ना इसीलिए बर्फ़ से बचने के लिए रखना होता है सिर्फ ये।
और ऊपर भूसा लगा के हो जाता है, क्योंकि बर्फ़ ही पड़ती है उसके बाद तो सूख जाता है। बाकी और ये देखो आप यार एक्सप्रेशन देखो कैसे दिखाया हुआ मतलब बंदे ने कि कोई बंदा कितना हंस रहा है, कितना खुश है, वो एक्सप्रेशन ना पूरे हर जगह मतलब आपको दिखेगी वो। मतलब बंदा हंस रहा है तो उसको ये हाथ से बना के ना बिल्कुल वो ही एक्सप्रेशन दिखाने की कोशिश की है। तभी देखो इसका प्राइस कितना है, पाँच हज़ार रुपये। एक पेंटिंग का प्राइस है ये पाँच हज़ार रुपये। इसमें सब कोई एक लेते हो तो पाँच हज़ार की पड़ेगी ये एक फ़ोटो आपको। पर ये नहीं, ये ज़्यादा रेट नहीं है, ठीक है। ये देखो आंधी तूफान टाइम का एटमॉस्फेयर दिखाया हुआ, उस टाइम का मतलब वो मौसम कैसा है, ख़राब मौसम है तो कैसे दिखाया गया है। ये फाइव थाउजेंड की है ये। और ये आपके यो एनिमेशन वाले जो होते हैं ना, एनिमेशन करते हैं कोई, वो ऐसा। और ये देखो यार, वाह यार, ये तो बहुत गजब का सीन है। ऐसा लग रहा है कि नेचुरल है ये ना, नेचुरलिटी दिखा रहा है। ऐसे गांव में हमारी साइड होता है, मतलब मेरे गांव में ऐसे होते हैं नेचुरल वाले। मतलब आपको ये देखो ऊपर वाला ये बॉस है इनका, और ये बड़ा वाला सेकंड बॉस है, बाकी की इनकी ट्रेनिंग चली हुई है और ये सीख रहे हैं कि कैसे वो करना है। और इधर लोग सारे डिस्कस कर रहे हैं उनको कि कौन सा लेना है। और ये देखो घंटी जो हमारे मंदिरों में लगे होते हैं बेल, वो है ये। देखो इसमें कितना डिटेल दिया हुआ है कि मतलब ये इतने सुंदर बनाए हुए हैं ना बंदे ने, जिसने बनाया उसने पता नहीं कितना टाइम लगा के बनाए होंगे। और अठारह हज़ार के है ये ये पेंटिंग। और ये देखो आप यार, मतलब बंदे ने कितना बारीक काम किया हुआ है। दोनों के एक्सप्रेशन मैच कर रहे हैं, जैसे दोनों का एक्सप्रेशन है ना जिस चीज़ को देखे होते हैं तो वैसे ही दिखाया हुआ है हाथ से पेंट करके। और जो ये लोग हैं अपने, ये इन पेंटिंगों का पूरा कि कितनी कौन सी किस कॉस्ट की है, कितने में पड़ेगी और फ्रेम वाली कितने में पड़ेगी, जो सब ये कुछ यहाँ पे वो बनाए हुए हैं, क्या नाम कहते हैं, डिज़ाइन लकड़ी के कुछ ऐसे बनाए हुए हैं। इनकी कॉस्ट भी ये पूरे बताते हैं। इसका कॉस्ट पूछा मैंने तो इसका कॉस्ट बता रहे ये पाँच सौ रुपये है ये कलर वाली का। ये हैंड ड्राफ्टिंग है, पूरी हैंड से कलर किया हुआ है। तो बस यही था फ्रेंड। चलो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो thank you so much, love you all, जय हिंद।